Hello everyone, welcome back to Educate India, this is Prateek. तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप एकदम बढ़िया होंगे। ये वीडियो उतनी इंपॉर्टेंट है जितना आपने सोचा नहीं होगा। तो इस वीडियो को पहले हम बताने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप class 10th के छात्र या छात्रा हो तो हम आपके लिए Sample Paper, PYQs plus most important question हम करा रहे हैं। आप जाके हमारा प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। उससे बहुत बढ़िया बात ये है कि हम चैप्टर वाइज PYQs और Sample Paper कराते हैं। आफ्टर that हम आपको बता दें, हम आपके लिए नोट्स भी बांटने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि आप प्लेलिस्ट जाके चेक कर सकते हो। वो नोट्स आपके लास्ट टाइम में जब आप एग्जाम दोगे तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा और काफ़ी अच्छा होगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, Telegram Channel ज्वाइन कर लो, एट the rate प्र प्रतीक सत्रह अठारह, P R A P R A T I K सत्रह अठारह, this is my Instagram I D. आप मेरे को जाके इंस्टाग्राम पे मैसेज या फॉलो वगैरह कर सकते हैं। आज हम बात करने वाले हैं Sample Paper के बारे में। Sample Paper Honest Review करने वाला हूं हम कि मैं Sample Paper आखिरकार कौन सा लेना चाहिए, Sample Paper कौन सा लेना चाहिए। ये मेरा पर्सनल रिव्यू यार। एक बात मैं आपको क्लियर कर दूं कि इससे हमारी कोई अर्निंग नहीं होने वाली है, कि मैं जिस Sample Paper को फोकस कर रहा हूं उससे हमारी अर्निंग होगी, क्योंकि आपके मन में ये डाउट होगा, मैं उस डाउट को अभी क्लियर कर दे रहा हूं। अभी के लिए उस, उस, उस बुक से, जिस बुक को मैं प्रीफर करने वाला हूं, वो बुक से कोई अर्निंग नहीं होती है। एक बात याद कर लेना, दूसरी बात ये याद कर लेना कि मैंने किसी बुक को खराब नहीं कहने की कोशिश करूंगा। मैं किसी बुक को ये नहीं कहूंगा ये मत ही लो, नहीं, मेरा Honest Review क्या है किस बुक पे, क्योंकि यार हमें लोकतांत्रिक हक है किसी भी चीज़ों को जज करना और उसे आसानी तरीके से समझाना। आप हमारे, अ, अ, पर्सनल, अ, ग्रुप में जुड़े होंगे, आप मेंटरशिप में होंगे, आप टेलीग्राम पे होंगे, आप हमारे चैनल से जुड़े होंगे, तो ये तो होगा ना भैया कि Sample Paper कौन सा लें लास्ट टाइम में। आप समझ नहीं पा रहे हो कि किस, किस Sample Paper, कौन सा Sample Paper बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कौन सा Sample Paper क्या है। तो हाँ, आज हम ब-, बहुत ही बढ़िया रिव्यू करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल ये है MTG, ये है Arihant, क्या है Arihant, और ये है ओसवाल, ओसवाल, और ये क्या है, ये क्या भाई, Educart। तो मार्केट में ये जो बुक्स हैं ये काफ़ी बढ़िया और काफ़ी बेहतरीन तरीके से आपको प्रोवाइड करा रही होंगे। और काफ़ी ऐसा भी आपने देखा होगा कि इन लोगों के ये जो बुक्स हैं आपके सामने, मतलब आपके लिए, आपके सामने आप कहीं भी देखे होंगे एडवर्टीजमेंट वगैरह भी इनके होते रहते हैं। तो हम आपको आज Honest Review करने वाला हूँ। MTG को देखो यार, सारे बुक्स बहुत ही बढ़िया, MTG भी बढ़िया, Arihant भी बढ़िया, ओ-, ओसवाल भी बढ़िया, Educart भी बढ़िया, बट इन सारे बुक्स को मिला के एक कंक्लूजन निकलता है ना, वो कंक्लूजन मैं आज तुम्हारे सामने तुमको थोपने वाला हूँ, तुमको बताने वाला हूँ। ये वीडियो बहुत ही छोटी होगी, बहुत ही बढ़िया और बहुत ही बेहतरीन वीडियो है यार तुम सभी लोगों के लिए। Sample Paper अगर तुम्हें लेना है बाबू, तुम ओसवाल का Sample Paper लो, Oswaal is best यार, Oswaal is best, क्योंकि जो क्वेश्चन है, जो लेबल है, जो समझाने का तरीका है, जो एक्सप्लेनेशन है, वन टिप्स नोट्स है, नोट्स हैं, वो उसमें दिए गए। देखो मैंने खरीद रखा है यार, इसको हम बहुत ही जल्द गिव अवे करने वाले हैं, जो कि आप देख सकते हो ओसवाल का सीबीएसई class 10th का Sample Paper. ये है आपका कौन सा, ये है तुम्हारा, अ, मैथमेटिक्स का, ये है तुम्हारा साइंस का। <clears throat> हम रिव्यू करने वाले हैं अभी मैथमेटिक्स के बारे में। जब तुम मैथमेटिक्स के Sample Paper लेगो तो ऐसा तुम्हें बुक मिलेगा। मैथमेटिक्स का मान लो तुम्हें Sample Paper लेना है तो मैथमेटिक्स में ऐसी क्या चीज़ें हैं जो आपके सामने दिखा जा रही है, ठीक है। इसमें लगभग Sample Paper आपको है यार, देखो यहाँ पे one two three four five six seven eight nine ten, दस Sample Paper दिए हैं। टाइम स्पेंड तुम्हें कवर करना है और स्कोर तुम्हें कवर करना है। ये एक बहुत ही बढ़िया मोटिवेशन सी बात होती है, ये बहुत बढ़िया मोटिवेशन सी बात होती है ये, ठीक है। सीबीएसई सर्कुलर, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, अलजब अलजबरा से तुम्हारे दस मार्क्स आने वाले हैं। देख ले भाई, देख ले भाई, देख ले भाई, अलजबरा से तुम्हारे दस मार्क्स आने, ये तो कंक्लूजन हो गया, ठीक है। हम बात करने वाले हैं अब इसके रिव्यू के बारे में, आखिरकार क्या चीज़ें ऐसी हैं जो ओसवाल के बुक में दी गई हैं। भाई देख रहे हो, ये देख रहे हो, देख रहे हो भाई, दिख नहीं रहे होगा, देख रहे हो, देख रहे हो, देख रहे हो। तो ये जो माइंड मैप्स है, ये जो माइंड मैप्स है काफ़ी बढ़िया और काफ़ी अच्छी तरीके से आपको दिखाई जा रहा है। जो इनका जो एक्सप्लेनेशन है काफ़ी बढ़िया है यार। तो माइंड मैप्स इन पे काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, ठीक है। और जो क्वेश्चन है ये देख ले भाई, ये देख ले भाई, देख काफ़ी बढ़िया है ना। ये जो मैप्स वगैरह हैं, जो केस बेस्ड क्वेश्चन है, जो तरीका है काफ़ी अच्छा है यार। अब यहाँ पे देख लो मेरे बाबू, यहाँ पे तुम्हें क्वाड्रेटिक इक्वेशन का वन टिप्स नोट्स भी मिल जाएगा, ऑन टिप्स नोट्स, जो कि बहुत ही बढ़िया यार। लास्ट टाइम में जब तुम ले लोगे ये नोट्स और हमारे नोट्स मिला के पढ़ोगे तो काफ़ी अच्छा कर जाओगे और काफ़ी बेहतरीन तरीके से कर जाओगे। इसमें लगभग पांच सॉल्व Sample Paper हैं, पांच अनसॉल्व Sample Paper है। तो पांच तुम्हें सॉल्व मिल रहे हैं इसलिए ताकि तुम ज़्यादा मतलब घबरा मत जाओ यार। Sample Paper सॉल्व करने का मतलब अंदर से डिमोटिवेशन आना, तो वो चीज़ तुम्हें नहीं करनी है। तो इसी प्रकार साइंस के भी सारे चैप्टर्स के ऐसे ही मेरे पास हैं Sample Paper, जो कि ओसवाल का मैंने खरीद रखा है, ठीक है। आपको चाहिए क्या, ये आपको चाहिए क्या, तो let me know in the comment box. जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ किनको किनको ये दोनों बुक चाहिए। जिसको चाहिए मेरे को व्हाट्सअप करो, इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, टेलीग्राम पे मैसेज करो। तो जल्द जल्द आपका क्या राय है let me know in the chat box. यार मैं ओसवाल को प्रीफर करता हूँ, अगर आपको ऐसा लगता है तो आप ले सकते हो, ठीक है, जाके परचेज करो। Thank you so much, love you all, जय हिंद।